एक क्वेश्चन आया है, एक सुपर चैट क्वेश्चन है, ये प्रेम ज्योति हैं, इन्होंने कहा है कि क्या भाऊ दिग्विजय सिंह को राजनीति त्याग कर पागल खाने को प्रस्थान करना चाहिए?
नहीं, वो तो नहीं करेंगे, लेकिन ऐसे लोग अच्छे होते हैं, ऐसे लोग अच्छे होते हैं। इन्होंने तो हमारे सामने मोदी अगर लाए तो इन्होंने लाए ना, हमको इनका आभार प्रदर्शित करना चाहिए कि ऐसे लोग हो गए तो ही मोदी निकल कर आएंगे। देखो, मैं हमेशा बोलता हूँ, भगवान की मूर्ति बनती है, उस पर छिन्नी हथौड़ा चलाने वाला कोई चाहिए तो ही वो पत्थर से मूर्ति हमारे सामने आ जाती है। तो राहुल गांधी हो, प्रियंका गांधी हो, या दिग्विजय सिंह हो, मणिशंकर अय्यर हो, ये तो मैं उनको मूर्तिकार मानता हूं।
जी जी।
इन्होंने हमारे सामने मोदी नाम का लीडर पेश किया है। नहीं तो गुजरात में एक मुख्यमंत्री था, वो बिहार तक, यूपी तक कैसे पहुंच गया? ये लोग अभी तक समझ नहीं पाए कि मोदी और शाह ने क्या जादू किया है। जादू इसके पहले आप सब देखिए, अरे कौन वाजपेयी, ये तो नॉर्थ ईस्ट ये भैया है, मराठी में भी लोग बोले ये तो भैया है।
जी जी।
तो बंगाल का कोई हमको बोलेगा ये तो ये शरद पवार, या साउथ इंडियन बोलेगा ये तो नॉर्थ इंडियन है। लेकिन गांधी फैमिली जो है या औरंगजेब जो है, या तो ब्रिटिश थे, ये तो किसी प्रांत के थे ही नहीं, इसलिए हमने उनको स्वीकार किया। तो आज मोदी गुजराती नहीं रहे, वो इंडियन है क्योंकि वो किसी प्रांत के नहीं बचे। सोनिया गांधी, राहुल गांधी, राजीव गांधी, नेहरू, इंदिरा सब यूपी से चुनकर आए, लेकिन उनको यूपी वाले नहीं कहता, कहता है बिल्कुल नहीं कहता।
सही।
तो वो तो इंडियन होते हैं, वो तो इंडियन होते हैं। लेकिन मोरारजी हो गए तो वो गुजराती हो गए, देवेगौड़ा है तो कर्नाटक के हो गए, नरसिंह राव है ये तो तेलंगी हो गए, ज्योति बसु है तो बंगाली हो गए, शरद पवार है तो मराठा है, सोनिया गांधी, सोनिया गांधी इंडियन है, राहुल गांधी इंडियन है। तो इनको अगर हराना था तो किसी प्रांत का ना होने वाला नेता बनना चाहिए था, और मोदी ने सबसे बड़ी जादू की, वो गुजराती नहीं। हमें यह समझना चाहिए, आज उन पर कोई गुजराती बन के इल्जाम नहीं लगा था। अब ये बात कितनी बड़ी है, कितनी बड़ी है। ममता भी बोली ये आउटसाइडर है, ये यूपी के गुंडे बोली, गुजरात के नहीं।
सही।
तो मोदी मोदी ने सोनिया राहुल को कहां हराया है कि वो अगर इंडियन है तो मैं भी इंडियन हूं, मैं सिर्फ गुजराती नहीं हूं, ना तो गुजराती बचा हूं, मैं पूरा का पूरा इंडियन हूं। मैं तमिल भी हूं, मैं असामी हूं, मैं मराठी हूं, मैं बंगाली हूं, मैं हरियाणवी हूं, जो कुछ बोलो मोदी वो है। तो इसलिए कंपटीशन वो थी कि इसमें इंडियन कौन है। अपोजिशन पे खास कोई इंडियन नहीं था, मोदी इंडियन बने और बाद होते होते अब amit shah भी इंडियन बन गए।